दूसरा लूट दिलंगना में जैसे DRS के BRS बनने से कुछ नहीं बदला था वैसे ही BRS की जगर कॉंग्रेस से आने से कुछ नहीं बनने वाला क्योंकि ये की चक्ते बट्टे के लोग है ये बी आरेस ने अपनी सरकार में प्रेस्वरम प्रोजेक्ट जैसे गोठा ले किये कॉंग्रेस की सरकार उस पर कारवाई करने के मुझा आए फाईलों को दबा कर बैठ ड़ी तुम भी भले हम भी भले तुमने खाया मैं खाऊंगा साथ्यों ब्रस्टाचार परिवारबाद और तुष्टी करमें आकंठ डुबे इंडी करवंदन के नेता बौखलाते जा रहे हैं अब इनों ने दोजार चोबिस के चुनाव का अपना असली गोशना पत्र निकाला है मैं इनके परिवारबाद पर सवाल उठाता हूँ तो इन लोगों ने बोलना शुरू कर दिया हैं मोधी का कोई परिवार नहीं है अब तो कल ये कह देंगे कि तुम कभी जेल में तुझे सजा नहीं हुई इसलिए तुम राजनिति में नहीं आ सकते ये भी कह देंगे तलंगाना है कि मेरे भाई यो बहनो मेरा जीवन खुली किताब जैसा है आप मुझे देश वासी भली भाती जानते हैं समस्ते हैं मेरी पल पल की खबर देश रखता है और कभी मैं रात आप करता हूँ और खबर बाहर निकल जाती हैं तो देश से लाखों लोग मुझे लिखते हैं बताते हैं इतना काम मत करिए कुछ आराम करिए कि यह का भावय भनों कि एक सपना लेकर के बच्पन में घर छोड़ा था और जब मैं अपना घर छोड़ा एक सपना लेकर के चला था कि मैं देश वाच्पों के लिए जिऊंगा मेरा पल पल सिर्फ और सिर्फ आप लिए होंगे मेरा कोई नीजी सपना नहीं होगा आपके सपने यही मेरा संकल्प होगा और जिन्दगी खपा दूँगा तो आपके सपनों को पूरा करने के लिए आपके बच्चों के भविष्ट को उजबर बनाने के लिए और इसलिए देश के कोटी लोग मुझे अपना बांते हैं अपने परिवार के सदोसे की तरह मुझे प्यार करते हैं और इसलिए मैं कहता हूं 140 करोड देश वासी यही मेरा परिवार है यही मेरा परिवार है आदेश की करोडों बेटियां माताए बहने यही मोधी का परिवार है आदेश का हर गरीब यह मेरा परिवार है आदेश के कोटी कोटी बच्चे बुजूर यह मोधी का परिवार है जिसका कोई नहीं है वो भी मोधी के हैं और मोधी उनका है मेरा भारत मेरा परिवार मेरा भारत मेरा परिवार यही भावनाओं का विस्तार ले करके मैं सपनों को सपके साथ सिब्ज़ करने के लिए आपके लिए जी रहा हूँ आपके लिए जूज रहा हूँ और आपके लिए जूजता रहूँगा इसलिए आज पूरा देश एक सुर में कह रहा है मैं हूँ मोदी का परिवार मैं हूँ मोदी का परिवार मैं हूँ मैं हूँ मैं हूँ नेने मोदी कुटमम नेने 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 सात्यों आखिर मैं मैं तेलंगना के लोगों को देश के अन्यने लोगों का एक संदिश भी देना चाहता हूँ और गर्व से भरे हुए लोगों को मैं कहना चाहता हूँ राम मंदिर में राम मंदिर में सोने के दरवाजे हो या फिर मंदिर के स्तंब उनके निर्मान में तेलंगना की भूमी का रही है और इसके लिए पूरा देश तेलंगना के लोगों का आभार व्यक्त करता है राम लला का आशिरवाद पूरे तेलंगना के लोगों पर है हम विक्षिज भारत विक्षिज तेलंगना का लक्ष जरूर हासिल करेंगे भाय यो भनो मैं आप से यही आगर करता हूँ कि दो हजार से तालिफ पतीस साल हमारे पास है इतनी महनत करनी है इतनी महनत करनी है देश को दुनिया के सम्रुद्ध देशों की पराबरी में ला करके खड़ा रहा है हमारे माबाप को तो मुसीबतों में जिन्दगी गुजारनी पड़ी कि दिन्दगी